नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे। आज मैं आप लोगों के साथ साझा करूंगी aam ki khatti meethi गुड़ वाली चटपटी अचार। तो एक बार मेरे तरीके से aam ki khatti meethi chatpati achar बनाइए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होएगा। इसके लिए मैंने आम के बगीचे से आम को तोड़ा है, आम को अच्छे से धुल लिया है। अब इसका छिलका हटाएंगे इस तरह से। छिलका हटाने के बाद इसको एक बार फिर अच्छे से धुलेंगे और इस तरह से काट लेंगे। आप चाहें तो इसका छोटा पीस और कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने इस तरह से लंबे लंबे में काटा है। यदि यह aam recipe आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को like, share और subscribe करना न भूलें। अब गैस के ऊपर कढ़ाई चढ़ाएंगे, तेल डालेंगे। जब तेल से तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें डालेंगे पंचफोरन। पंचफोरन से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब डालेंगे लाल मिर्च और इसको अच्छे से चटका लेंगे। जब ये सब अच्छे से चटक जाए तब कटा हुआ आम डालेंगे इस तरह से। और कटे हुए आम को तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे, उलट पलट कर अच्छे से पौने की सहायता से। देखिए अब तीन से चार मिनट हो चुका है। अब इसके अंदर डालेंगे नमक। यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच का नमक लिया है। नमक डालने से थोड़ा नमकीन टेस्ट आएगा। नमक डालेंगे और गुड़ डाल लेंगे। यहाँ पे एक किलो के लगभग आम था तो एक किलो से थोड़ा कम गुड़ था। गुड़ छोटे छोटे पीस में है इसलिए इसको मैंने नहीं तोड़ा है। आप चाहें तो इसको तोड़ कर भी ले सकते हैं। पौने की सहायता से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब डालेंगे पानी। यहाँ पर मैंने एक छोटा कटोरी का पानी लिया है, बहुत ज़्यादा पानी का यूज नहीं करना है। पानी डालेंगे और एक बार पौने से और अच्छे से इसे चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे, उलट पलट कर अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए गुड़ थोड़ा थोड़ा पिघलना भी शुरू हो गया है। अब इसको एक बर्तन की सहायता से ढकेंगे और पका लेंगे। ये देखिए, देखिए दो से तीन मिनट बाद गुड़ पिघलना शुरू हो गया है और पानी भी बहुत ज़्यादा हो गया है आम के मॉइस्चर की वजह से। इसको पौने की सहायता से अच्छे से उलट पलट कर चलाते रहेंगे बीच बीच में, नहीं तो नीचे से जल जाएगी। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो एक बार इस तरीके से अवश्य आम की मीठी वाली अचार बनाइए और सबको सर्व करिए। अब इसको फिर से पकाएंगे ढककर। देखिए, ये देखिए कितनी अच्छी खुशबू आ रही है और ये पकना भी शुरू हो गया है। गुड़ काफ़ी हद तक पिघल गया है।
इसी तरह इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे। एक खट्टी मीठी अचार रोटी के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आप दाल चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं, पराठे के साथ भी सर्व कर सकते हैं, किसी के भी साथ सर्व करिए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। बच्चे तो खूब पसंद करते हैं इस खट्टी मीठी अचार को। देखिए गुड़ बहुत अच्छे से पिघल चुका है और ये अच्छे से पक भी गया है। तीन से चार मिनट तक इसे और पकाएंगे। आम सॉफ्ट भी हो गया है, आम गल भी गया है। ये देखिए, अब गैस को बंद करेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। यदि यह recipe पसंद आए तो हमारे चैनल को शेयर करना न भूलें।